Hello friends, welcome to Sagar robotics. आज की इस वीडियो के अंदर हम solar panel के ऊपर काफ़ी सारे डिफरेंट डिफरेंट Experiment करने वाले हैं, जिसके अंदर आपको काफ़ी ज़्यादा मज़ा आने वाला है। तो चलिए शुरू करते हैं आज की।
तो चलो फ्रेंड्स, सोलार के ऊपर Experiment करने से पहले कुछ छोटी सी एक क्विक unboxing कर ले। तो इसके ऊपर कुछ इस तरीके से यहाँ पर टेप लगा हुआ है। तो चलो इस टेप को पहले खोल के देखते, अगर खुल जाए तो ठीक है, वरना हम इसको जो नाइफ है उसके द्वारा कट कर लेंगे। तो चलो इस टेप को पहले खोल के देखते हैं। काफ़ी इंटरेस्टिंग, काफ़ी मज़ेदार Experiment होने वाले हैं। बस कुछ समय के लिए आप रुक जाइएगा, मतलब इसकी unboxing करने दीजिएगा, उसके बाद तो आपको Experiment मिलने ही वाले हैं। तो चलो इस तरीके से ये यहाँ से शायद खुल जाना चाहिए अब। तो ये यहाँ से, अरे निकल जा भाई, नहीं निकल रहा है। तो ये इस तरीके से भी टेप लगा हुआ है, अब तो निकल जा। तो गाइस निकल चुका है और सामने आ चुका है हमारा loom solar का पैनल है। loom solar की ब्रांडिंग इसके ऊपर दी हुई है और ये इंडिया का number one mono panel manufacturing company है। ये सबसे बढ़िया जो solar panel है उसको बनाती है, वो तो हम बाद में देखेंगे। चलो इसको पहले खोल लेते और तो चलो भाई अब इसको यहाँ से खोल के देख लेते हैं। तो ये कुछ इस तरीके के बॉक्स के अंदर आ जाता है। तो इसको हम यहाँ पर कुछ ऐसे निकाल सकते हैं। तो ये पीछे की साइड है और ये है हमारी इसकी आगे की साइड। तो जो बॉक्स है इसको हम साइड में रख देते हैं फ़िलहाल और पैनल के ऊपर बात करते हैं। तो देखो पैनल की काफ़ी अच्छे से फिनिशिंग यहाँ पर दिख रही है। जैसे ही ओपन किया तो इसकी फिनिशिंग देख के ही काफ़ी बढ़िया लगने लग गया। तो ये कुछ इस तरीके का है, मतलब यहाँ पर इन्होंने जो loom solar है इसकी ब्रांडिंग दे रखी है और यहाँ पर कुछ इसका मैन्युफैक्चरिंग का सीरियल नंबर है। और यहाँ पे इस फ्रंट की साइड में काफ़ी स्मूथ और काफ़ी अच्छे से इसके ऊपर एक मटेरियल जो ग्लास है वो लगाया हुआ है, जिससे कि ये हंड्रेड परसेंट वाटर प्रूफ है। और इसके ऊपर आप धूप में इसको कैसे भी पानी के अंदर कैसे भी रखो, इसको आप 25 साल तक इसकी वारंटी भी मिल जाती है। वो सब मैं आपको आगे बताता हूँ, आप पहले इसका लुक देख लो कितना गजब का लग रहा है भाई। और उसके साथ साथ इसको यहाँ पर आप देखो कि चारों साइड से काफ़ी बढ़िया सी इसकी जो फिनिशिंग है वो आपको मिल जाती है। और ये जो है पूरा एल्यूमिनियम से बना हुआ है। एल्यूमिनियम इन्होंने इसलिए यूज़ किया है ताकि ये जो ग्लास है ये अच्छे से प्रोटेक्टेड रहे और इसको हम कहीं पे भी इसको फिट कर सके। और यहाँ पे देखो इसके फिटिंग के लिए इस तरीके से यहाँ पर स्क्रू की जगह दे रखी है और ऊपर की साइड में भी यहाँ पर स्क्रू की जगह जो है वो दे रखी है। हम इसको फिट कर सकते, इसलिए एल्यूमिनियम फ्रेमिंग है और एल्यूमिनियम इसलिए यूज़ किया है ताकि ये पानी के अंदर रहेगा, धूप के अंदर रहेगा, जिससे कि इसके ऊपर कोई रस्टिंग नहीं होगी और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। इसलिए एल्यूमिनियम फ्रेमिंग काफ़ी बढ़िया है और ग्लास भी काफ़ी बढ़िया है। तो चलो इसके जो टेक्निकल स्पेसिफिकेशन है वो देख लेते हैं। पहले तो आप इसको इस तरीके से देख सकते हो, ये कुछ करीब करीब एक किलो के लगभग वन के जी के करीब करीब है। तो अगर आप इसका साइज़ देखना चाहते हो तो मैं वो भी आपको पहले आप इसकी इस तरीके से जो चौड़ाई है वो देख लो, तो ये करीब करीब 10 इंच के लगभग आ जाता है।
तो को दिखा देता हूँ।
और इस तरीके से हम इसकी अगर हाइट नापते हैं तो ये करीब करीब 14 मतलब 14 इंच के करीब करीब आ जाता है। और एक किलो का मैंने आपको इसका वेट जो है वो बता दिया। तो इस तरीके से हमने इसके जो स्पेसिफिकेशन है वो देख लिए। तो इसको पीछे की साइड में भी एक स्टिकर है और ये हमारा जो दिखता है ये हमारा इसका वारंटी कार्ड है, मतलब इसके ऊपर हमें 25 साल की वारंटी मिल जाती है, मैंने तो आपको पहले ही बता दिया। तो ये जो वारंटी कार्ड है इसको हमें निकाल के साइड में रख देना है, क्योंकि हम इसको बाहर बारिश के अंदर अगर रखेंगे तो वारंटी कार्ड यहाँ पर ख़राब हो जाएगा, तो इसलिए आपको इसको निकाल के साइड में रख देना है। तो चलो इसको यहाँ पे मैं निकाल लेता हूँ और इसको भी आपको दिखा देता हूँ।
तो ये यहाँ पर
पर हमारा वारंटी कार्ड निकल चुका है, तो देखते हैं इसके अंदर कुछ लिखा हुआ। हाँ, तो यहाँ पे कस्टमर डिटेल वगैरह लिखे हुए होते हैं और ये जो वारंटी कब वैलिड है कब वैलिड नहीं है, कैसे है, ये सब कुछ लिखा हुआ है। वारंटी का सर्टिफिकेट है, तो इसको आपको संभाल के रखना है। और आप अगर इसको पढ़ना चाहते हो तो पॉज करके वीडियो को पढ़ सकते हो। यहाँ पे देखो 25 ईयर्स की जो वारंटी है वो आपको मिल जाती है इसके साथ, वो तो मैंने आपको पहले भी बता दिया, आपको भी पता होगा। तो अब इसके ऊपर जो स्पेसिफिकेशन है उनको ज़रा एक नज़र डाल लेते हैं कि क्या स्पेसिफिकेशन है, क्या चल सकता है, कैसी पावर रेटिंग है, सब कुछ मैं आपको समझा के पैनल का जो ये हमारा बोर्ड है, मतलब मेन पावर जो है इसका पी मैक्स वो 10 वैट है, मतलब ये 10 वैट तक मैक्सिमम पावर हमें दे सकता है।
तो इस बताने वाला।
और जो मैक्सिमम पावर वोल्टेज है हमारा, मतलब मैक्सिमम वोल्टेज वो 20 वोल्ट के करीब, 20 वोल्ट के करीब 20 वोल्टेज है। और जो मैक्सिमम पावर करंट है हम इससे कितना एम्पियर ले सकते हैं, तो 0.50 एम्पियर, मतलब अगर हम इसको मिली एम्पियर के अंदर कन्वर्ट करते हैं तो हमें 500 मिली एम्पियर के करीब करंट मिलेगा। और शॉर्ट सर्किट जो करंट है इसका वो 0.60 एम्पियर है, मतलब 600 मिली एम्पियर है। अगर हम इसकी जो वायर है उनको शॉर्ट सर्किट करवाते हैं तो 60 मिली एम्पियर हम, मतलब 600 मिली एम्पियर मतलब 0.60 एम्पियर हमें मिलेगा। और इसका जो ओपन सर्किट, मतलब अगर इसके वायरों के साथ कुछ भी कनेक्टेड नहीं है तो इसका जो वोल्टेज है वो 24.8 वोल्ट हमें मिलेगा। और जो मैक्सिमम सिस्टम वोल्टेज है वो 600 वोल्टेज है। तो ये सब आपने तो इसकी जो स्पेसिफिकेशन है इनको देख लिया। तो अब ये बॉक्स है इसके अंदर हम जो दो वायरें हैं इनको यहाँ पर अटैच कर लेंगे और उसके साथ जो एक्सपेरिमेंट है वो कर लेंगे। तो अगर गाइज अगर आप इस तरीके का solar panel ख़रीदना चाहते हो, इसके यूजेस तो काफ़ी सारे हैं जो मैं आपको आगे एक्सपेरिमेंट दिखाने वाला हूँ इसके साथ इसी वीडियो में, और इसके यूजेस तो हम प्रोजेक्ट बनाते ही रहेंगे इसके साथ और बनाए भी है बहुत सारे। तो अगर आप भी इसको ख़रीदना चाहते हो तो इसको आप loom solar की जो वेबसाइट है वहाँ पर जाकर ख़रीद सकते हो, और loom solar की जो लिंक है वो आपको मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मिल जाएगा, मतलब इस पैनल का भी लिंक मिल जाएगा और जो वेबसाइट है लूम की उसका भी लिंक मिल जाएगा। तो आप वहाँ पर एक बार जाकर ज़रूर चेकआउट करना कि इनके कैसे पैनल है। ये 10 वैट का है, इनके उस वेबसाइट के ऊपर 20 वैट, 50 वैट, 75 वैट ऐसे कर कर के 500 के ऊपर जो 550 वैट का जो पैनल है, इतने बड़े पैनल भी इनके साइट के ऊपर है। तो आप एक बार विजिट कर लेना साइट के ऊपर और पैनल अच्छा लगे तो ज़रूर ख़रीद लेना। मैं लिंक जो है इसकी वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको दे दूंगा। तो चलो इसके ऊपर Experiment करना शुरू करते हैं।
तो गाइज इसके ऊपर Experiment शुरू करने से पहले हमें यहाँ पर दो वायरें लगानी पड़ेगी। तो यहाँ पर ये जंक्शन बॉक्स दिया हुआ है जो कि मैंने आपको पहले ही बता दिया। तो यहाँ पे पॉजिटिव और नेगेटिव लिखा हुआ है। तो पॉजिटिव के साथ हम रेड वायर को अटैच कर लेते और नेगेटिव के साथ येलो वायर को अटैच कर लेते। तो ये जंक्शन बॉक्स को मैंने कंप्लीट कर लिया है। दो वायरें आप देख सकते हो कि ये वायरें इसी से आ रही है। तो अब हम इसके ऊपर डिफरेंट डिफरेंट Experiment करेंगे, डिफरेंट डिफरेंट चीज़ें चला के देखेंगे। लेकिन फिलहाल अभी यहाँ पे कुछ भी धूप नहीं है, मतलब काफ़ी कम धूप है। आप देख सकते हो कि जो टेरेस है, जो ग्राउंड है, वो अभी भी गीला ही है क्योंकि बारिश ही हो रही है। लेकिन जैसे ही थोड़ी बहुत धूप निकली, मतलब बारिश गायब हुई, तो मैंने सोचा कि चलो इसके ऊपर जो वीडियो है उसको बना दिया जाए और आपको दे दिया जाए। तो इसी कंडीशन के अंदर मैं आपको इसके जो वोल्टेज टेस्ट है उसको करवा के दिखा देता हूँ और सब कुछ चला के भी दिखाऊंगा। तो आप सोचो कि अगर धूप होगी तो ये कितना ज़्यादा निकालेगा। इस कंडीशन के अंदर हमें इतना पावर मिल रहा है, मतलब पावर मैं आपको अभी दिखा देता हूँ। तो देखो इस कंडीशन के अंदर ही हमें 22 वोल्टेज निकल रहे हैं। वोल्टेज की तो कोई बात नहीं, वोल्टेज शायद इतना भी निकलेगा धूप में, लेकिन करंट काफ़ी अच्छा खासा ज़्यादा निकलेगा। तो आप देख सकते हो जैसे ही इसके ऊपर मैं ढकता हूँ तो इसके वोल्टेज कम होते हैं। और यहाँ पर जैसे थोड़ी थोड़ी धूप आ रही है अभी, तो अब आप देख सकते हो कि 23.7 के करीब करीब इसके जो वोल्टेज है वो चले गए हैं। तो अब ये तो आपने वोल्टेज टेस्ट देख लिया कि इसके वोल्टेज कितने जाते हैं। ये मैक्सिमम धूप के अंदर 24 तक चले जाएंगे। तो अब यहाँ पर सबसे पहले हम इस तरीके की जो 12 वोल्ट की एलईडी स्ट्रिप आती है इनको जला के देखते हैं। ये सबसे छोटी है, हम इसके आगे बहुत कुछ चलाने वाले हैं। तो इसको देखते हैं कि ये चलती है क्या। तो देखो गाइज यार कितना ज़्यादा ब्राइट ये जो एलईडीज़ है ये जल रही है। और अभी धूप तो बिल्कुल भी नहीं है, मैंने आपको पहले भी दिखा दिया। और आप खुद देख सकते हो कि नीचे आपको दिख रहा होगा कि धूप बिल्कुल भी नहीं है। तो अब मैंने दोनों जो स्ट्रिप है उनको कनेक्ट कर दिया और दोनों भी काफ़ी ज़्यादा ब्राइट जल रही है। इसके ऊपर कोई भी दिक्कत नहीं है, कोई भी डिफरेंस नहीं आया कि कम ज़्यादा। लेकिन ये एलईडी जो है काफ़ी ज़्यादा हीट हो रहे हैं क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा वोल्टेज है। इसके लिए मतलब करीब करीब मैंने आपको दिखा दिया कि 23 के करीब वोल्टेज थे। और अब ये है एक 4 वोल्ट की एलईडी। तो यार मुझे पता है कि ये पैनल जो है 20 वोल्ट निकाल रहा है, तो ये 4 वोल्ट की एलईडी जो है ये जल जानी चाहिए। तो चलो देखते हैं इस पैनल के अंदर इतना पावर है क्या कि इस छोटे एलईडी को ये जला पाए। छोटा मतलब ये भी अच्छा खासा आधे वाट के करीब होता है जो पावर खींचता है। तो अब तो ये एलईडी चल रहा है क्योंकि यहाँ पे बिल्कुल भी धूप नहीं है। धूप के अंदर तो ये इतना भी लगाने नहीं देगा। लेकिन देखते हैं इसको कुछ देर के लिए चला के कि ये जलता है या चलता है।
तो देखो इसने अपना दिखाना शुरू कर दिया है, तो ये जलना शुरू हो चुका है और देखो कितना कम हो चुका है और देखो गया। अब तो गर्म भी हो चुका है, काफ़ी हीट हो चुका है और इसके अंदर देखो एक ब्लैक कलर का पॉइंट आ चुका है, ये जल चुका है, ख़राब हो गया है एलईडी। मतलब पैनल काफ़ी ज़्यादा पावरफुल है यहाँ पर। और अब इस तरीके की जो डीसी मोटर है इसको चला के देखते हैं पहले कि ये चलती है या नहीं और कितनी स्पीड में। तो आप आज से ही इसका अंदाज़ा लगा सकते हो गाइस कि ये कितना ज़्यादा स्पीड में घूम रहा है। और कैमरा में आपको ये थोड़ा अलग दिख रहा है, थोड़ा स्लो दिख रहा है, लेकिन ये इतना ज़्यादा तेज़ घूम रहा है कि आप खुद सोच सकते हो इतने वोल्टेज है तो कैसे चलेगा। काफ़ी बढ़िया इसके ऊपर ये मोटर तो चल जा रहा है। तो अब हम कुछ और चला के देखेंगे। तो आप पहले इसको देख रहे हो कि ये कितना बढ़िया चल रहा है। मैं थोड़ी देर चुप हो जाता हूँ। तो देखो ये तो आपने देख लिया। अब इसकी सबसे बड़ी मोटर, मतलब हम जिसको यूज़ करते हैं प्रोजेक्ट के अंदर, काफ़ी पावरफुल मोटर होती है सेवन सेवन फाइव। तो इसको देख लो ये कितना ज़्यादा स्पीड में घूम रहा है। आपको साउंड से ही पता चल रहा होगा कि जो मोटर है वो कितनी तेज़ घूम रही है। अगर धूप होती तो फिर तो ये तबाही मचा देता, मतलब कितनी ज़्यादा तेज़ घुमाता इसको। अभी धूप नहीं है, सिर्फ थोड़ी थोड़ी धूप है, उसके अंदर ही ये कितना ज़्यादा तेज़ घूम रहा है। फिलहाल बारिश का मौसम चल रहा है और आप भी देख सकते हो कि नीचे जो टेरेस है वो पूरा गीला हो रखा है। अभी अभी बारिश गई है, वैसे ही मैं टेस्ट के लिए आ चुका, लेकिन फिर भी ये काफ़ी अच्छे से परफॉर्म कर रहा है solar panel. तो अब इसके साथ मैंने प्रोपेलर लगा दिए कि ये प्रोपेलर का लोड उठा पाता है या नहीं। तो देखो प्रोपेलर के साथ भी ये कितना ज़्यादा तेज घूम रहा है। ये जो छोटा कूलर आता है उसके प्रोपेलर है, ये तो आपको पता होगा, मैंने इसके ऊपर भी वीडियो बना दी है आपको। छोटा कूलर जो है उसको हमने ट्वेल्व वोल्ट से चलाया था, तो इस पैनल से भी हम उस कूलर को चला सकते हैं धूप के दिनों में। तो देखो कितना तेज़ घूम रहा है। अब थोड़े सी मैं भी हवा खा लेता हूँ इससे, काफ़ी तेज़ है, लेकिन कैमरा के अंदर फ्रेम रेट की वजह से थोड़ा स्लो दिख रहा होगा आपको शायद, लेकिन ये काफ़ी तेज़ घूम रहा है, मोटर काफ़ी स्पीडली घूम रहा है। तो अब इसके ऊपर हम ये ड्रिल मशीन चला के देखते हैं जो कि हमने खुद बनाई थी। ये काफ़ी पावरफुल ड्रिल मशीन है, तो इसकी भी वीडियो आप देख सकते हो चैनल के ऊपर जाकर। तो देखो इसके अंदर मैंने वायरें जो थी उसको अटैच कर दिए और पैनल को थोड़ा सा तिरछा कर दिया क्योंकि इस साइड से धूप आ रही है थोड़ी थोड़ी, तो इसको नीचे ईंटा लगा के मैंने थोड़ा तिरछा कर दिया है। और आप देखो ड्रिल की साउंड सुनो, कितना ज़्यादा स्पीडली हमारा जो ड्रिल है ये घूम रहा है। तो अब ये लोड भी ले रहा है क्या, ये भी टेस्ट कर लेते हैं। इससे छेद डाल के देखते हैं कि छेद पड़ता है कि नहीं। तो देखो छेद भी कर रहा है हमारा ड्रिल मशीन, मतलब कितना ज़्यादा ये solar panel पावर प्रोड्यूस कर रहा है। हम किसी भी बैटरी का यूज़ नहीं कर रहे। तो गाइज हमारा जो solar panel है वो तो काफ़ी बढ़िया से वर्क कर रहा है यार। तो अगर आप इस solar panel को खरीदना चाहते हो तो आप loom solar की वेबसाइट के ऊपर जाकर खरीद सकते हो, और इसका जो लिंक है वो मैं आपको डिस्क्रिप्शन के अंदर दे दूंगा, तो आप वहाँ पर जाकर इसको ज़रूर देख लेना। तो गाइज वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर देना और चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय गाइज।